एक कार्रवाई की बात करेंगे। ranchi पुलिस ने कांके और दशम फॉल इलाके में छापेमारी कर भारी मात्रा में अवैध शराब बरामद किया है। कांके थाना क्षेत्र से लगभग नब्बे पेटी अवैध विदेशी शराब जब्त किया गया है। इस संबंध में पांच लोगों को गिरफ्तार भी किया गया है। साथ ही एक बोलेरो और एक कार भी जब्त किया गया। वहीं दशम फॉल इलाके से एक सौ उनतीस पेटी विदेशी शराब बरामद की गई है और पिकअप वैन को जब्त कर लिया गया है। तो कांके और दशम फॉल इलाके में पुलिस ने छापेमारी कर अवैध शराब जब्त कर ली है। साथ ही साथ पांच लोगों को गिरफ्तार भी किया है। सहयोगी इमरान हमारे साथ बने हुए हैं इस खबर पर भी ज्यादा जानकारी देने के लिए। इमरान, ये जो विदेशी शराब पकड़ाई है और ये जो लोग पकड़ाए हैं, ये अवैध शराब की तस्करी कहां करते थे, क्यों भंडारण कर रखा था, क्या जानकारी मिल रही है?
देखिए सारे, ranchi में लगातार विधानसभा सत्र को लेकर के कई कड़ी सुरक्षा व्यवस्था है सड़कों पर, और ऐसे में इन सुरक्षा व्यवस्था के मद्देनजर जब चेकिंग अभियान चलाई जा रही थी तो कांके और दशम फॉल थाना क्षेत्र में गाड़ियों पर रख करके बिहार सप्लाई करने के लिए जो शराब के अवैध खेप है वो गाड़ियों से बिहार जा रही थी। इसी दौरान एक गाड़ी को ranchi के कांके थाना क्षेत्र के जोड़ा पुल के पास पकड़ा गया, जहां पर तकरीबन नब्बे पेटी जो है अवैध विदेशी शराब बरामद किए गए हैं। पूछताछ के क्रम में पांच लोगों की गिरफ्तारी हुई है। इन गिरफ्तारी के साथ साथ स्कॉट कर रही है एक आई ट्वेंटी कार और जो जिस गाड़ी पर जो विदेशी शराब की पेटियां रखी हुई थी पिकअप वैन, उनको जब्त किया गया है। जब इनसे और भी पूछताछ की गई तो पुलिस को ये भी एक जानकारी मिली और जो शुरू में भी जानकारी मिली कि दो गाड़ियां अलग अलग दिशा से जा रही है और आ रही है, तो फिर दशम फॉल थाना क्षेत्र से भी एक गाड़ी को पकड़ा गया, पिकअप वैन को रोकने की कोशिश की गई, लेकिन पुलिस को देखते हुए जो पिकअप वैन में मौजूद जो दो लोग थे वो वहां से भागने में सफल रहे, लेकिन गाड़ी को छोड़ दिया गया। गाड़ी की जब तलाशी ली गई तो तकरीबन एक सौ उनतीस पेटी शराब जो है विदेशी वहां से भी बरामद किया गया। तो मतलब दो थाना क्षेत्रों से लगभग दो सौ से अधिक पेटी जो बरामद किया गया है, ये सारे जो अवैध शराब है और ये सारे शराब की जो सप्लाई है वो बिहार किया जाना था।
हम्म
बिहार के ही रहने वाले पांच लोगों की गिरफ्तारी हुई है। इनसे पूछताछ की गई तो बताया कि बिहार में शराब बंद होने की वजह से जो शराब की खपत है वो jharkhand से ही पूरी की जा रही है। तो कहीं ना कहीं बिहार के जो स्टेट में jharkhand की जो शराब है वो सप्लाई की जा रही है। लेकिन इसमें और भी चौंकाने वाली बात ये भी है कि जो शराब गाड़ियों में बरामद किए गए हैं ना ही वो jharkhand का है ना ही वो बिहार का है, वो हरियाणा और दूसरे स्टेट की शराब दिखाई दे रही है। तो कहीं ना कहीं ये उत्पाद विभाग
चलिए इमरान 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 हम दूसरी खबर की ओर बढ़ेंगे। एक महत्वपूर्ण खबर आ गई, फिलहाल आपका शुक्रिया तमाम।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें bell icon. News eleven Bharat, सच है तो दिखेगा।